हिंदू रास्तियता का प्रफीक है और भारत की रास्तियता का प्रफीक शिंदुत्र को पतनाम करोगे उसकी कीमत चुपानी पड़ेगी इन लोगों को इस देश में बारा लाग से धिक सादू संत और फुजारी रहते हैं लेकिन ये लोग इमामों केले बेतन की घोशना करते हैं एक पक्सिय कारवाई करते हैं क्या एक स्योकलर रेजंडा है दिल्ली की सरकार ने किया पस्मी बंगाल की सरकार ने किया महाराष्ट की सरकार ने किय क्या यही सेकलरेजंडा है सामप्रदाई का अधार पर ये लोग पांड़ते हैं समाज को और महुद है उसी प्रकार से इन लोगों ने उत्तर प्रदेश की बाइब बात करता हूँ वहाँ पर जो योजनाय हैं उसमें 20% मुस्लिम आबादी के लिए आरक्सित कर दिया गया कब्रिस्तान की बौंडरी वाल के नाम पर गाउं गाउं में बिवात खड़ा करके 300 करोर रुपया उसके लिए अबंटित किया जाता है गाउं गाउं में उसके माद्जन से बिवात खड़ा किया जाता है सुप्रिम कोट कहता है कि किसी भी सारजनिक संपत्ति पर मंदिर के नाम पर मस्जिद के नाम पर किसी भी अन्य उपास्टना विधी के नाम पर मदर्सों के नाम पर ये मजारों के नाम पर कब जाना मत करने दो लेकिन उत्तर प्रदेश में कबरिस्तान की बॉंडरी वाल के नाम पर धडले से एक काम चला है कोई रोक टोक नहीं क्योंकि सासन की ये मंसा है इसलिए प्रसासन उसमें बोलता नहीं क्या सामपरदाइक धुर्वी करन नहीं होगा उसी प्रकार से उससे भी खतरना किस्ति थी आतंग बादियों पर दायर मुकद में वापस लिए जाते हैं आतंग बादियों पर दायर मुकद में वापस लिए जाते हैं इस देश में इस देश में इस देश में जो लोग रास्तिय सुरक्सा के लिए खत्रा बने हुए हैं जिन लोगों ने रास्ति की संप्रवता को चुनौती दी हैं जो लोग लगातार भारत की संप्रवता को चुनौती दे रहे हैं और देश में हिंसा को गढ़ावा दे रहे हैं उन लोगों पर दायर मुकत में के सीरे ब्लस्ट का मामला रगत ये जितने भी मामले हैं इन सभी मामलों में जिन आतंगवादियों के खिलाब मुकदमे दर्जवे थे उत्तर प्रदेश की सरकार ने वोट बैंक के ले उन मुकदमों को वापस लेने का कुछित प्रियास किया नियायल है अगर बीच में नहीं होता तो संभव तो अब तक कोई आतंगवादी बाहर छूट करके इपना नरसंगार कर रहे होते जिस पकार से उत्तर प्रदेश के अंदर और प्रदेश के अंदर हुआ है और उसके बाद भी कहते हैं कि सामप्रदाइक हिंसा बनी रहे मौदे चर्चा का विसे होना कि आकिर सामप्रदाइक कौन है कौन है सामप्रदाइक कौन सामप्रदाइक है और मुझे लगता है इस पर चर्चा होना बहुत आउस्यक है मौदे जो हम लोगों ने जाना है जो हम लोगों ने समझा है इस सामप्रदाइक वह होता है जो कहता है कि मेरा इस्ट या मेरा देव या मेरा पैगंबर ही सरुस्रेश्ट है उसके मानने वालों को तो जीवित रहने का अधिकार है सेश को नहीं मुझे लगता वह सामप्रदाइक है हिंदु जीवन दर्सन कभी इस बात की इजाज़त नहीं देता हमने किनवन्तो विश्वारिम का संदेश दिया था हमने सर्वे भूंत सुखिना का संदेश दिया था हमने तो इस देश के अंदर एकम सद विप्रा बहुता बदंत की बात कियी है जियो और जीने दोवर विस्वास हमारा दर्सन करता है और दुनिया की कौन सा मजभ और कौन सा ऐसी कौम है जिसको विप्रीत परिस्तितियों में इस हिंदु दर्सन ने अपने हाँ संण न दी हो उसको फलने फुलने का उसर न दिया हो तो उसे एकजुट होना तो पड़े गाई ही और मुझे लगता है इन लोगों के कर्मों का फल है कि पुरे देश का हिंदु जन्मान साथ इस बात के लिए तयार हो रहा है कि उसके खलाब आज सासन पंतर से जो खड़ेंतर हो रहे हैं उसका ज्वाब अपने स्थर पर देना ही पड़े गा और आज वही इस तीस सामनी आई है मुझे मैं पूछना चाथा हूं मैं पूछना चाथा हूं देना जब भारत का भारत का मुसल्मान हज यातृत्रा करने के लिए जाता है मौद है जब हजयात्रा करने के लिए जाता है उसकी पैचान तब भारतिये के नाम पर नहीं पाकिस्तानी के नाम पर नहीं बांगला देशी नाम पर नहीं भारतियों पहादीप का जो भी मुसल्मान हजयात्रा करने के लिए जाता है उसकी पैचान हिंदू नाम पर होती है उसकी पैचान भारतिये पाकिस्तान या बानला देश के नाम पर नहीं लेकिन अगर उसी हिंदू पैचान को हम इसके उपर यहां पर लागू करने का प्रियास करते हैं इनको बुड़ा लगता है हिंदू, हिंदू सामपरदाइकता नहीं हिंदू रास्तियता का प्रतीक है और भारत की रास्तियता का प्रतीक सिंदुत पको पतनाम करोगे उसकी कीमत चुकानी पड़ेगी इन लोगों को और इसलिए मोहदे मैं आप सब के मात्यम से एक बार कहना चाहता हूँ मोदे एक बार गुर्दे और रविंदर ना टेगोर ने कहा था गुर्दे और रविंदर ना टेगोर ने एक बात कही थी उन्होंने कहा था अगर भारत को समझना है अगर भारत को समझना है बैठ गई आप अगर भारत को समझना है तो मैं भारतिय स्मित्ता को पैचानना है तो स्वामी विवेकानन्द के बारे में आप जान लीजिए स्वामी की विवेकानन्द ने एक बात कही थी कि गर्व से कहो मैं हम हिंदू है स्वामी विवेकानन्द ने एक बात कही थी कि गर्व से कहो हम हिंदू है स्वामी विवेकानन्द तो सामप्रदाइग नहीं थे स्वामी विवेकानन्द तो किसी पार्टी के नहीं थे स्वामी कभ वेकानन्द ने तो भारत का प्रदुनिद्ट तो किया था पुरी दुनिया के अंदर और दुनिया के अंदर जो हिंदू आज पुरे देश के अंदर पुरी दुनिया के अंदर अपनी सहिष्णता के लिए पैचाना जाता था आज उस हिंदू के साथ किस प्रकार का बिवार क्या जा रहा है वह कस्मीर से बिस्त्यापित होता है उसे कस्मीर से निकाला जाता है एक भी बार इस सदन में चर्चा नहीं होती है लोग इन लोग का मूनी खुलता रहा कोई नहीं बोला जम्मू कस्मीर के बात जम्मू कस्मीर के हिंदों के मारने पर कस्मीरी पंडितों को उनके घरों से बेदखल कर दिया गया एक भी बार ये लोग बोले नहीं इनको फीडा नहीं हुई दुनिया के अंदर ये अपने आप में बिर्ला उतारन था जहां पर अपने ही देश में अपने ही जानने वाली लोग बिस्त्यापी थोकर के खाना पदोस की चिंदगी चीरे हैं उस सर्मना घटना की निंदा एक भी बार इन लोगों ने नहीं की मुंबई के दंगों पर ये लोग मौन रहे जमसेदपुर और भागलपुर के दंगे कांग्रेस के समय हुए थे एक भी बार इन लोगों ने उस पर चिंदा ब्यक्त नहीं की और तोर 1984 में इस देश के अंदर जिन सिक्व गुरुओं का योगदान इस देश को बचाने और इस देश की धर्म और संस्कृत देश के समाच को बचाने में बहुत महत्वपूर थी उन सिक्वां के कतल याम पर भी इनको सर्मन महसूस नहीं होती है और आज लोग इस देश के अंदर बात करते हैं सामपरदाइक सहार्द की इनका पुरा चेरा सामपरदाइक हिंसा से रंगा हुआ है सामपरदाइक एसेंडे से रंगा हुआ है और इसलिए बंदो मोदे इस देश के अंदर असम में क्या हो रहा है बंगलाजेशी गुस्पैटिये इन लोगों के अपने हो गये और इस रेस में लाखों वर्थों से रहने वाला स्वंगाई वराया हो गया इस रेस के अंदर मोदे आसम में बंगलाजेशी गुस्पैटियों के कारण कोकरा जाड अधररोच प्रोंग अधर रूल के अवर्न फोने लेमन रूल ख युदध लूड़ के अ लें इन बंगलाजे क कारण । वा ँद रूसेंख भी अ टूलेल आसराड विद्ध आईन। 2013 my question was there sir you know you cannot you cannot you cannot you cannot give wrong figures that was the highest number for the Madhya Pradesh I have I have my I have my question over here answer I request you to check the record please please sir please please take please say no no please see I and his leg and his leg and my legs please see the member is speaking and giving some figures you are disputing that figures no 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 in your speech you can say there is no ruling there are no none out of them yeah you're doing your speech you can you can counter it when your time comes when your time comes you can have the time can dispute it you can continue you can nothing or counter it Oh Padraks mod I'll get it I'll be other than I'll call me I'll be I'll be I'll be go come I'll be put I'll be I'll be तीन महीनों तक लगाता और दंगे होते रहे इन लोगों ने एक भी बार सदन में चर्चा महीं कराई असम जलता रहा और तो और कॉंग्रेस के लोग एक बार तो असम के यह मुख्यमंत्री को कड़ घरे में खड़ा कर देगे लोगों के बारे में किसे बोल दिया अरे बोडो वहां का नागरिक है उसके बारे में नहीं बोलेंगे किसके बारे में बोलेंगे लेकिन ये लोग बंगला देशियों गुस्पैटियों की वकालत करते हैं और बंगला देशी गुस्पैटियों की वकालत करते हुए इन लोगों ने पूरे बंगला देश, पूरे पुरोत्तर के भारत का जो समीकन बेर बदला है मौदे असम के अंदर, आज पोकराजार, धूबरी, जिरांग और बरवेटा जिले जो हिंसा की सरवाधिक चपेट में हैं, वे सरवाधिक चपेट में जो जिले हैं वे इसलिए हैं, क्योंकि बंगला देशी बुस पेटी वहाँ पर आगर के जमीनों पर कबजा किये हैं इन लोगों ने वर्क परमिट के साथ-साथ उनके रासन काड़ बनाये हैं और बेस्तरमी के साथ, देश के साथ खिलवाड उन्हों ने वहाँ पर उनके साथ करवाया है मोदे, और तोर, हम किसी और बात में नहीं जाना चाहते हैं मैं पूछना चाहता हूं, कॉंगरेस से और कॉमनिस्टों से भी कोयमबटूर और बैंगलूर धमागों का जो अभ्युक्त है, उस दुरदान्त आतंगबादी के लिए बिधान सभा का सत्र, स्पेसल सत्र बुलाया जाता है दोनों जल एक साथ मिल करके पील करते हैं कि इसको छुडवाओ क्या यही स्टेकलर है, क्या इनका यही स्टेकलर एजेंडा है क्या यही इस देश में यही स्टेकलरिजम है और इस देश के अंदर, इस देश के अंदर मौदे, इस देश के अंदर क्या हुआ था हम भूले नहीं, मौदे 11 अगस्त 2012 को मौदे के आजाद मैदान में जो कुछ हुआ मौद आजाद मैदान की घटना क्या थी आजाद मैदान में रोयांग मुस्लिम जो बर्मामिद है उनके बीच में और वहां के बौद्दों की बीच में वहां पर हिंसा हुई दंगे हुई यह मामला मैनमार का है भारत का नहीं लेकिन मैनमार की घटना में दंगा कहा होता है आजात मैदान मुंबई में ये लोग मौन रहते हैं वहाँ सेध स्मारक तोड़ा जाता है फुलिस के जवानों को मारा जाता है मीडिया कर्मियों को मारा जाता है उनके साथ साथ पूरे में दंगे हुए उनके साथ उत्तर प्रदेश के अंदर बरेली में, लखनों में, कानपूर में, इलाबाद में दंगे हुए ये लोग मौन रहे इन लोगों ने कभी उस पे आवास नहीं लगाई